हलो यूरी वन नमस्कार इस वीडियो में बात करेंगे एवर ग्रेनेट क्राइसिज के बारे में एवर ग्रेनेट चाइना की वो मेजर रियल स्टेट कंपनी जिसने पूरी दुनिया की एकनोमिकों परभावित किया है इसके बारे में detail से पढ़ेंगे ये company basically real estate sector के अंदर काम करती है इसके उपर इतना ज़्यादा करज है जिसका impact पूरी दुनिया पर पढ़ रहा है और Monday को यानि आज के दिन जो है पूरी दुनिया के share markets पर इसका असर पढ़ा है इवन इंडिया के share markets पर भी इसका असर पढ़ा है तो ये पूरा issue है क्या इसके बारे में to the point हम लोग बात करेंगे Evergranate से आप इसी चीज़ से idea लगा लेजिए ये कुछ आप photograph आप पीछे देखेंगे यहाँ पर ये basically बड़े जो construction होते हैं मेजर एक real estate की company है commercial और individual level पर जो flats बनते हैं घर बनते हैं उन सब को ये त्यार करती है एक major company है यहाँ पर ये photograph आप देखेंगे एक ये stadium prepare कर रहे हैं गौंग जाओ के अंदर इसका जो currently prepare कर रहे हैं ये कुछ photograph के थुरू आप इससे idea लगा सकते हैं यहाँ पर पूरा issue हुआ है क्या है चाइना की company evergranate ये इसको pay करना था यनि इसने बहुत जादा पैसा ले रहा है bank से इनको Monday को यारी आज payment करनी थी और ये payment कोई ऐसी नहीं कि कोई छोटी मोटी amount payment करनी आप इस बात से idea लगा लीजिए कि 84 million interest payment इनको करनी थी Monday को राइट और इतनी ही payment जो है इनको थ्रस्डे को भी payment करनी है 84 million dollar की केवल interest payment करनी इससे idea लगा लीजिए कितना इन्होंने loan लिया है दुनिया की most indebted real estate developer company बन गई है यानि दुनिया में वो company जिसने सबसे ज़्यादा कर्ज ले रखा है उन companyों में से एक है और इसको Monday को जो interest payment करना था ये fail कर गए है और उसका असर होता क्या है Hong Kong में 10% company के share गिर जाते हैं क्योंकि अगा आप interest pay नहीं करेंगे लोगों का trust तूटेगा और इसकी वज़े से ये पूरा जो घटना करम हो रहा है इसका क्या सर पूरी दुनिया पर पड़ेगा और most important क्या Chinese economy से collapse कर जाएगी ये important सवाल है सबसे पहले बात करेंगी कि Evergranate ये trouble जो ये शुरू कैसे हो Evergranate इतनी बड़ी company कैसे feel कैसे कर गई वोच जीजे हम पड़ेंगे इसके अंदर पहले बात चाइना की one of the biggest companies में से एक है क्योंकि इसकी borrowing जो है लगबग 300 billion dollar के आसपास है इससे idea लगा लिजी कितनी important ये company है और कैसे पूरी दुनिया को ये प्रभावित कर रही है लास्ट येर बीजिंग ने कुछ rules मनाये थे control करने को लेकर कि बहुत जादा real estate company loan ना ले उसके बाद Evergranate ने कुछ major लिए कि भाई इनकी property sale होती रहे कुछ discount दिए ताकि उनके पास पैसा आता रहे business upload को continue किया जासके लेकिन अब ये company face कर रहे है एक interest payment तक नहीं कर पार जो इन्होंने loan ले रहा है पूरी दुनिया चाइनीज बेंक से खास कर उनको pay नहीं कर पा रहे है और इसकी वज़े से आप देखेंगे इसके share के अंदर 85% के around टंबल कर रहे हैं यह disturbance यानि उसमें इतनी गिरावट देखने को मिलती इतनी lower level पर आप इसको देखेंगे नेके वल गिरावट है बलकि our all जितनी major companies है जो rating agencies है वो भी इसकी rating को downgrade इन्होंने किया है अब अगर आप देखेंगे कि ever grenade का जो collapse है इसका क्या impact होगा और कितना ज़्यादा यह परभावित कर सकती है यह कुछ चीजें जिसके बारे में हमें पता होना चाहिए सबसे पहले यह पता होना चाहिए कि ever grenade का collapse जो है यह क्यों हुआ है रीजिन क्या problem ही कैसे शुरू हुई पहली बात कई सारे लोगों ने जो property खरीदी है वो जहां पर काम भी शुरू नहीं किया अब बहुत सारी और भी concern है यह तो केवले एक simple साथ collapse देखने को मिले इसके अ और debt crisis create हो जाएगा इसके अलावा बहुत सारी companies ने investment करका share खरीद रखे construction company ने अगर time पे supply नहीं होती material supplier को लेकर design को लेकर वो सारी company major एक तरीके से loss में जाएगी और उसका असर क्या होगा यह company हो जाएगी bankrupt यानि दिवालिया की कगार पर चले जाएगी यानि बहुत सारी यह company के तरूँ चाइना की बहुत सारी company जो है bankrupt होने का डर रहता है कि और overall इसका सबसे खराब सत पड़ेगा चाइना के financial system पर राइट हलाकि चाइना के अगर आप बात करेंगे इसको लेकर economic intelligence units ने बताया कि evergreened ने दुनिया भर के यानि 171 domestic bank से और 121 financial firm से जो loan ले रखा है इतना ज़्यादे इन्होंने loan ले रखा है और इसका impact definitely चाइना पर चाइना के economic system पर और क्योंकि अगर चाइना पर पड़ेगा तो पूरी दुनिया पर पड़ेगा क्योंकि चाइना वर्ल्ड की second largest economy है और ये पूरी दुनिया के लिए बिल्कुल भी अच्छी news नहीं है खा उसके लिए foreign investment का होना बहुत जुरूरी है foreign investment को लेकर जो है वो concern है और क्योंकि attractive नहीं लेगेगा वो place तो वहाँ पर हो सकता गयाने वाले time में जो foreign investment के perspective से उसकी rating जो है वो और कम हो जाए है ये कुछ डर होंगी अगर आप देखेंगे क्या evergreen इतना बड़ा है कि चाइना क economy fall कर जाएगी या fail कर जाएगी या एक तरी कि collapse कर जाएगी इसको लेकर doubt हो सकते है क्योंकि भले ही चाइना के अगर आप देखेंगे इसका असर definitely पड़ेगा economy पर और indebted company जो है वो collapse कर रही है हलाकि इसको लेकर अलग-अलग जो economy step वो अलग-अलग perspective से सूचते हैं कि definitely ये और कि government जो इसको लेकर bailout को लेकर rely नहीं करती और ये company को अपने आप save करना पड़ेगा यनि government एक तरीके से बोल सकते हैं कोई bailout नहीं दे रही इस चीज़ को और ये बोला गया कि evergranate का crisis evergranate को ही sort out करना पड़ेगा तो इसका असर पूरी दुनिया पर हो रहे है क्या असर और उसके बारे में बताऊंगा क्योंकि दुनिया भर के अगर आप देखेंगे जैसे आप google पे evergranate लिखेंगे उसके बाद पूरी दुनिया भर में ये news cover की जा रही इसी से idea लगा लेजी कि topic जो है इतना easy नहीं है या ये topic कितना important उसके बारे में आप idea लगा लेजी पूर दुनिया की economy को disturb किया है इस evergranate एक तरीके से collapse ने हलांकि चाइना ये बोल रहा है चाइना ये government ये बोल रही है कि हम लोग इस तरह के जो debt है इस तरह के या जो evergranate crisis उसको pay करने के लिए bailout देने bailout का मतलब क्या होता है कि उसको save करने के लिए जो पैसा दिया जाता सरकार के होना चाहिए ये company businessman थे हुई का यान इन्होंने फांड करी थी इनके name की pronunciation हो सकता गलत हो बट ये आप लगा लेजी इन्होंने करी थी आप नाम अपने अपने इसाफ से प्रनाउंस कर लेजिए 1996 में Guangzhou जो Southern China के अंदर है वहां पर ये फांड करी गी थी real estate company कितनी बड़ी है इसी से आडिया लगा लेजी 1300 प्रोजेक्ट है इसके और लगबग चाहिना की 280 cities चाहिना की 200 से सहरों के अंदर है फेली हुई है इनके अलाबा अगर आप Evergreen Group के Encompass को देखेंगे तो इसने real estate के अलाबा अलग अलग groups के अंदर जैसे wealth management है making electrical car है food and drink manufacturing है इन सम में भी investment किया है और ये माना जाता है कि इसके लगबग 10.6 billion dollar के आसपास personal fortune है ये कुछ चीज़े इसमें mention करी गई है इस पूरे analysis के अंदर तो इसका impact पूरी दुनिया पर पड़ रहा है और इसके बारे में basic basic सी information जो है हमें पता होनी चाहिए और इसको लेकर कुछ analyst ये doubt भी करते हैं क्या 2008 2008 के बाद पूरी दुनिया के सामने एक नया real estate concern जो है वो देखने को मिलेगा ये खुछ सवाल है जिसके बारे में हमें पता होना चाहिए तो उमीद करेंगे आपको basic basic सी कुछ बाते समझ में आई होगी और इसको simplification करने एकोसिस करेंगे thank you all जहिन